जय हिंद एवरीवन। तो बताओ सही सही कि तुम लोग डरते हो या नहीं डरते हो, किससे? बोर्ड एग्जाम से। So hello everyone, welcome back to Rankers class 9th and 10th and NTSE channel. This is Kishan Jaiswal. मेरे पास बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो Competative exam की तैयारी कर रहे हैं। पिछले एक साल से वो मेरे साथ NTSE की तैयारी कर रहे हैं। बीच में एनएसटीएससी के बारे में उन्हें पता चला, उसके भी फॉर्म उन्होंने भर दिए। हाँ, कुछ एग्जाम डिले होने के कारण उनकी चीज़ें डिस्टर्ब हुई हैं और अब उनके पास दो दो चीज़ें सामने आ रही हैं। पहली चीज़, उनके NTSE के एग्जाम आने वाले हैं, फेब मार्च में हो जाएंगे वो एग्जाम। दूसरी चीज़, उनके पास आने वाला है Boards, जिसको लेकर वो थोड़ा सा परेशान हो गए हैं और बहुत सारे बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हैं। तो मैं कोशिश करूंगा कि आप सभी लोगों की इस पर, इन परेशानियों को दूर करने की कोशिश करूं, ठीक है, और आपके माइंडसेट को सही करने की कोशिश करूंगा। तो प्यारे बच्चों, जो आपका Competative exam होता है उसमें एक चीज ये होती है कि उसमें आपके जो क्वेश्चंस होते हैं वो एमसीक्यू बेस्ड होते हैं, और जो आपका Boards एग्जाम अब टर्म टू होने वाला है वो डिस्क्रिप्टिव पेपर होने वाला है। बहुत अच्छे तरीके से इस चीज को समझिएगा कि आपका जो एमसीक्यू टेस्ट होता है वो आपको क्या चेक करता है कि आप एक्यूरेट आंसर दो, सिर्फ और सिर्फ आंसर दो एक्यूरेट। जबकि बोर्ड एग्जाम में क्या होता है, डिस्क्रिप्टिव पेपर में आपको कितना नॉलेज है, आप क्या क्या लिख सकते हो, आप क्या क्या भर सकते हो, रिप्रेजेंटेशन चेक की जाती है आपकी कि कैसे आप चीजों को रिप्रेजेंट कर सकते हो, कितनी चीजें आपको याद है, कितना बढ़िया आंसर लिख सकते हो। तो ये चीजें दिक्कत आती है बोर्ड एग्जाम में, जो कि Competative exam में फेस नहीं करनी पड़ती है। इसमें आपको क्वेश्चन जो दे दिया गया, मान लीजिए एक क्वेश्चन दे दिया गया, अब इस क्वेश्चन के आपको चार ऑप्शन दे दिए गए, आपने क्या किया, आपने रफ शीट पर एकदम रफली वर्क किया, आपको आंसर आसपास दिखा, आपने ओएमआर सीट में इस गोले को भर दिया, आपका काम हो गया। जबकि ये काम आप बोर्ड एग्जाम में नहीं कर सकते हो, क्वेश्चन को आप रफली नहीं कर सकते हो, आपको क्वेश्चन को पूरी डेफिनेशन लिखनी पड़ेगी, फिर उसके बाद जितने टाइप हैं सारे टाइप्स लिखने पड़ेंगे, फ्लो चार्ट्स बनाने पड़ेंगे, डायग्राम्स बनाने पड़ेंगे। तो ये सारी चीजें आपको दिक्कत फेस करनी पड़ती है। लेकिन जो मैं आपको बात बताना चाहता हूँ ये कि जब आप इस Competative exam की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये पता भी नहीं है कि आप बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर चुके हो। बस होता क्या है, आपके मन में एक डर है कि भैया मैंने तो कुछ पढ़ा ही नहीं है, मैंने Boards के लिए अलग से तो पढ़ा ही नहीं है। आपको अलग से थोड़ी पढ़ने की जरूरत है, आपको सिर्फ और सिर्फ किसकी जरूरत है पता है? आपको सिर्फ और सिर्फ राइटिंग प्रैक्टिस की जरूरत है, सिर्फ इसकी जरूरत है। अगर आप बोर्ड एग्जाम में चाहते हो कि नहीं बोर्ड में मुझे बेटर करना है, मुझे Boards में भी अच्छा लाना है after my Competative exam that is NTSE, उसके बाद अगर मुझे बोर्ड में 95% परसेंटेज, 98% जिसका जो भी टारगेट हो उसको वो अचीव करना है, तो उसको सिर्फ एक चीज पर वर्क करना है, लिखने की प्रैक्टिस करने पर।
प्यारे बच्चों, मैं आपको बता दूं, मैंने अपने करियर में 10th, 12th, उसके बाद अपने बीटेक में 8 बार सेमेस्टर एग्जाम दिया है और सभी सेमेस्टर एग्जाम में रिटन एग्जाम होता था। तो हम लोगों ने एक चीज सीखा है कि आप जितना बेहतर रिप्रेजेंट कर पाते हैं, जितना बेहतर लिख पाते हैं, उतना अच्छा आपको नंबर मिलता है। नॉलेज सभी बच्चों को होता है, बहुत सारे बच्चे उस चीज को रिप्रेजेंट कर पाते हैं, बहुत सारे बच्चे उस चीज को उस तरीके से रिप्रेजेंट नहीं कर पाते जिस तरीके से एग्जामिनर को चाहिए होता है और जिस तरीके से सही में आंसर लिखा जाता है। नॉलेज, अब वही चीज अगर आपका एमसीक्यू पेपर होता है तो उसमें बच्चे फंस जाते हैं, उसमें आपका नॉलेज वो रिप्रेजेंटेशन पे डिपेंड नहीं करता है। आपको आ रहा है तो आप भी सही करोगे, उस लड़के को लिखने भी नहीं आ रहा है, अगर वो मुजवानी भी कर दे रहा है वो भी सही करेगा। तो यार देखिए, बेसिकली आपको करना क्या है, केवल और केवल जब आपको एग्जाम आपके पास आ जाए, एक महीना बच जाए, तो उसमें आप अपने लिखने की प्रैक्टिस शुरू कर दीजिए। रफ शीट उठाइए, क्वेश्चन पढ़िए, उसको समझिए, उसको लिखिए कि आपको एग्जाम में कैसे लिखना है। लिख लिख कर आप चीजों को याद भी करेंगे और लिखने की भी प्रैक्टिस आपकी हो जाएगी। तो बस आप अपने मन से वो डर निकाल दीजिए कि आपके Boards आएंगे तो आप उसमें लिख नहीं पाओगे। बिल्कुल आप लिख पाओगे, केवल और केवल आप डर रहे हो, ठीक है। तो डरना नहीं है यार किसी को, सबको अच्छा करना है, सब बेहतर करेंगे। आपके लिए मेरे पास हर प्लान है। अभी आपका मान लीजिए NTSE चल रहा है तो उसकी मैं आपको तैयारी करवा रहा हूँ, आपको टेस्ट पेपर दिलवा रहा हूँ, आपको प्रैक्टिस करवा रहा हूँ। तो आपको मैं क्या कहता हूं, अभी अभी एमसीक्यू पर फोकस करो। आखिरी का एक महीना मिलेगा, वहां पे हम डिस्क्रिप्टिव की तैयारी करेंगे, क्वेश्चन को राइट कैसे करते हैं, साइंस पढ़ाया जाएगा, मैथमेटिक्स पढ़ाया जाएगा, सब कुछ यहीं पर पढ़ाया जाएगा। आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, मेरे पास सब कुछ प्लान है। तो अभी फिलहाल आप क्या कर सकते हो, एमसीक्यू की तैयारी कर सकते हो। इसके अलावा अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पर एक प्रोडिजी हो रहा है, ऑलरेडी मैंने बता रखा है, उसके बारे में फिर से बता दे रहा हूँ कि आप इसको एज ए मॉक टेस्ट ले सकते हो। क्लास सेवन से लेकर टेंथ तक के सभी बच्चों के लिए अवेलेबल है। आप जाइए इस प्लेटफॉर्म पर, इस ऐप को डाउनलोड करिए अनअकैडमी। उसके बाद आप NTSE कैटेगरी में जाइए, वहां पर आपके सामने एक फ्री प्रोडिजी मिल जाएगी। ये आपका एप्टीट्यूड बेस्ड टेस्ट होने वाला है, जिसकी मैं आपको तैयारी करता हूं, जो मैट आपको पढ़ाता हूं। और इसको आप इनरोल कर लीजिए, इनरोल करने के बाद पेपर दीजिए, इसमें ढेर सारे आप प्राइजेस जीत सकते हैं। अगर आप अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन भी लेना चाहेंगे तो उसमें स्कॉलरशिप जीत सकते हैं। तो जिनकी इच्छा है वो जरूर देंगे। अगर आप इनरोलमेंट में आपको कोई कूपन कोड मांगा जाएगा तो आप यूज करिएगा के जे एफ लाइव, ठीक है। तो दैट इज वेरी गुड. आपके बीच में एमसीक्यू की प्रैक्टिस चलती रहेगी। जब आपका ये एमसीक्यू फिनिश हो जाएगा तो उसके बाद हम आपकी डिस्क्रिप्टिव की भी तैयारी करवाएंगे। तो ये 29th ऑफ जनवरी मतलब कल होने वाला है, 12 बजे पेपर होने वाला है। ये ढेर सारे आप प्राइजेस जीत सकते हैं और अनअकैडमी के प्लस सब्सक्रिप्शन के लिए स्कॉलरशिप जीत सकते हैं। तो बस एंड में बस यही कहना चाहूंगा कि आपको बिल्कुल नहीं डरना है, आपके लिए मेरे पास सब कुछ प्लान है। डिस्क्रिप्टिव पेपर की तैयारी कैसे करनी है, कब करनी है, ये सारी चीजें आपको समय-समय पर बताई जाएंगी। आप अभी के समय में आप अपने एमसीक्यू पर फोकस करिए, अपने सिलेबस को पूरा पढ़ने की कोशिश करिए। उसके बाद जब आप सिलेबस पढ़ चुके होंगे, उसी सिलेबस पढ़े हुए सिलेबस को बस आपको मैं लिखना सिखा दूंगा, आपका काम हो जाएगा।
आई होप आप सभी लोगों के मन से ये डिस्क्रिप्टिव पेपर को लेकर एक जो डर बैठ गया है उसको दूर करने की मैंने पूरी कोशिश की और वो दूर भी हो गई होगी। अब दूर हो गई होगी तो कमेंट में बताना कि अब कैसा महसूस हो रहा है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। पसंद आया तो लाइक जरूर करेंगे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करते रहिए, अपने जूनियर्स को जरूर रिकमेंड करिए यार इस चैनल को, ताकि वो फ्यूचर में जो Competative exam आ रहे हैं उनकी तैयारी शुरू से शुरू करना, शुरू से करना शुरू कर दे। ठीक है, चलिए तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care, love you all and जय हिंद।